नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TARGET with alok online institute में। उम्मीद है कि बढ़िया होंगे और अच्छे से आप सभी अपनी पढ़ाई लिखाई संबंधित कार्य भी कर रहे होंगे। तो प्रतिदिन आपको पढ़ाया जा रहा है एमटीएस योद्धा बैच के अंतर्गत, और आज मैं आपको पढ़ाने आया हूँ भारत की कृषि। भारत की कृषि से संबंधित नॉर्मली क्वेश्चन बनते हैं, बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं बनते हैं, नॉर्मल क्वेश्चन बनते हैं, उन प्रश्नों को हम लोगों को समझना है। ठीक है, चलिए तो प्रारंभ करूँ मैं। <coughs> अगर मैं भारत की कृषि की बात करता हूँ तो पहली बात तो याद रखिएगा कि कृषि, जैसे आप जब इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको पढ़ाया जाता है कि तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक क्षेत्र होता है, द्वितीयक क्षेत्र होता है तो और तृतीयक क्षेत्र होता है। तो जो कृषि होती है वो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आती है। कृषि किसके अंतर्गत आती है? कृषि प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आती है। और इसमें आपको याद ये रखना है कि कृषि के अंतर्गत केवल खेती करना नहीं होता है, कृषि के अंतर्गत ही पशुपालन भी है, कृषि के अंतर्गत कुक्कुट पालन भी है, मछली पालन, झींगा पालन, ये सभी कार्य भी क्या है, कृषि से संबंधित ही होते हैं। भारत की अगर हम कृषि की बात करते हैं तो भारत की कृषि मानसून पर आधारित होती है। भारत की कृषि मानसून पर आधारित होती है क्योंकि भारत के कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर कोई बांध नहीं है, कोई नदियां नहीं बह रही हैं, या अगर नदी बह भी रही हैं तो उनमें पानी एक निश्चित समय में पाया जाता है। ठीक है, चलिएगा तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं भारत की कृषि की, तो समझिएगा भारत की कृषि, भारत की कृषि और भारत की कृषि में आपको याद क्या रखना है, भारत की कृषि मानसून पर आधारित रहती है, मानसून पर आधारित होती है। भारत की कृषि मानसून पर आधारित होती है। किस पर आधारित होती है? भारत की कृषि मानसून पर आधारित होती है। ठीक है, ऋतु के आधार पर, ऋतुओं के आधार पर, ऋतुओं के आधार पर, ऋतुओं के आधार पर भारतीय कृषि को तीन भागों में, भारतीय कृषि को, भारतीय कृषि को तीन भागों में विभाजित किया गया है। तीन भागों में, तीन भागों में विभाजित किया गया है। कितने भागों में? ऋतु के आधार पर भारत की कृषि को तीन भागों में विभाजित किया गया है। बखूबी आप जानते हैं तीन प्रकार की फसलें, ठीक है, तीन प्रकार की फसलें बखूबी आप जानते हैं। एक होती है आपकी कौन सी फसल, एक होती है आपकी रबी की फसल। कौन सी फसल है? तो एक याद रखिएगा रबी की फसल है, दूसरा याद रखिएगा जायद की फसल होती है, जायद, जायद की फसल, रबी की फसल, जायद की फसल होती है, और कौन सी फसल होती है? और एक आपकी होती है खरीफ की फसल। कौन सी फसल है? एक फसल है आपकी खरीफ की फसल, ठीक है, खरीफ की फसल होती है, ठीक है। ये तीन क्या होती हैं? फसलें होती हैं जिनको ऋतुओं के आधार पर विभाजित किया गया, ऋतुओं के आधार पर इनका निर्माण किया गया, ठीक है। <coughs> तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी? सबसे पहले हम आपसे बात करते हैं रबी की फसल। सबसे पहले अगर बात करते हैं रबी की फसल, रबी की फसल, रबी की फसल जो होती है यह शीतकालीन फसल है। शीतकालीन फसल का मतलब क्या है? शीतकालीन फसल का मतलब है कि यह शीत ऋतु में बोई जाती है और शीत ऋतु के बाद कौन सी ऋतु प्रारंभ होती है? ग्रीष्म ऋतु प्रारंभ होती है। ग्रीष्म ऋतु में से काट ली जाती है। जैसे अगर अभी आप देखेंगे सर्दियां चल रही हैं तो सर्दियों के समय में आप देखिएगा कि आपको आपके खेतों में जो फसल लगी हुई दिखाई देगी वो सभी कौन सी फसलें हो जाएंगी? रबी की फसलें हो जाएंगी। तो हम ऐसा लिखते हैं कि रबी की फसल, ठीक है, रबी की फसल एक शीतकालीन फसल होती है। पहली बात तो कैसी फसल है? यह एक शीतकालीन फसल है, शीतकालीन फसल है, पहली बात है। दूसरी बात, जो रबी की फसल होती है इसको अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है। अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है, अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है, अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है। और कब काट लिया जाता है? ठीक है, मार्च अप्रैल में इसे काट लिया जाता है, मार्च अप्रैल में काट ली जाती है, मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है, मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है। अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में इसे काट ली जाती है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि सर इसके अंतर्गत किसका उत्पादन करते हैं, तो इसके अंतर्गत मुख्य रूप से गेहूं हो गया आपका, गेहूं हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, गेहूं, चना, मटर, सरसों, सरसों, ठीक है, मसूर, मसूर, जौ आदि, ठीक है, आदि आदि फसलों का इस समय क्या है, आदि फसलें का उत्पादन किया जाता है, आदि फसलों का उत्पादन किया जाता है, उत्पादन किया जाता है। इन फसलों का क्या किया जाता है? इन फसलों का उत्पादन किया जाता है, याद रखिएगा, रबी की फसल के अंतर्गत, ठीक है।
कौन कौन सी फ़सलें उगाई जाती हैं? तो रबी की फ़सल के अंतर्गत अक्टूबर, रबी की फ़सल अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है इसे। तो जब बोई जा रही है उसी आधार पर उस समय जो समय मौसम है उसी आधार पर हम इनका नामकरण कर देते हैं। तो अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है तो शीतकालीन फ़सल हो गई और मार्च अप्रैल में से क्या कर लिया जाता है, मार्च अप्रैल में से काट लिया जाता है, ठीक है, चलेगा। जब मार्च अप्रैल में इस फ़सल को काट लिया जाएगा तो खेत तो खाली नहीं रहेंगे, है ना। कई सारे ऐसे जगह हैं, कई सारे ऐसे स्थान हैं जहाँ पर गर्मियों में कोई फ़सल नहीं उगाई जाती, जैसे सूखा प्रभावित क्षेत्र हो गया है। उत्तर प्रदेश में बात करें तो बुंदेलखंड का क्षेत्र हो गया। गर्मियों में बहुत कम ही एक ऐसे क्षेत्र है बुंदेलखंड में जहाँ पर फसलों का उत्पादन किया जा रहा है, क्योंकि पानी बहुत कम रहता है, पानी बहुत कम रहता है, मानसून वर्षा भी नहीं हो पाती, ठीक है। तो गर्मियों के समय यानी मार्च अप्रैल में जब रबी की फसल काटी जाएगी तो दूसरी फसल बो दी जाएगी। और गर्मियों के समय जो फसल हमारे खेतों में बोई जाती है उस फसल का नाम है जायद की फसल। कौन सी फसल होती है? तो फसल होती है जायद की फसल। तो दूसरी फसल यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, दूसरी फसल याद रखिएगा, इस फसल का नाम क्या है? जायद की फसल। जायद की फसल यह ग्रीष्मकालीन फसल होती है। जायद की फसल कैसी फसल होती है? यह फसल होती है ग्रीष्मकालीन। कैसी फसल होती है? तो यह एक ग्रीष्मकालीन फसल है। किस प्रकार की फसल है? तो यह एक ग्रीष्मकालीन फसल है। अच्छे समझिएगा, किस प्रकार की फसल है? तो यह एक ग्रीष्मकालीन फसल है, जायद की फसल, ठीक है, ग्रीष्मकालीन फसल है। कब बोया जाता है? तो याद रखिएगा मार्च अप्रैल में से बोया जाता है। मार्च अप्रैल में इसकी बुआई की जाती है, मार्च अप्रैल में बोया जाता है, मार्च अप्रैल में से बोया जाता है, ठीक है। और कब काट लिया जाएगा? कम समय की होती है, कम समय की फसल होती है, हद से हद पचास पचपन दिन साठ दिन, बस दो महीने के अंतराल समझ लीजिएगा। तो मार्च अप्रैल में बोई जाएगी और मई जून तक इसे क्या होगा, मई जून में इसे काट लिया जाता है, मई जून में काट ली जाती है, मई जून में से काट ली जाती है या काट लिया जाता है, ऐसा लिखते हैं, मई जून में काट लिया जाता है, ठीक है। इसके अंतर्गत कौन सी फ़सलें उगाई जाती हैं? इसके अंतर्गत सामान्यतः ऐसी फ़सलें उगाई जाती हैं, इसके अंतर्गत सामान्यतः ऐसी फ़सलें उगाई जाती हैं जिन्हें, जिनसे, जिनको खाने समय पानी की प्राप्ति होती है। अधिकांशतः ऐसी फ़सलें जैसे तरबूज, खरबूज हो गया, इसके अंतर्गत तरबूज हो गया, खरबूज हो गया, तो पहले मैंने खरबूज लिख दिया, खरबूज हो गया, है ना, खरबूज है, तरबूज है, खरबूज है, तरबूज है, खीरा हो गया, ककड़ी हो गई, खीरा, ककड़ी, है ना, मूंग, खीरा है, खीरा लिखा है, खीरा, ककड़ी, मूंग, ठीक है, सूरजमुखी, सूरजमुखी, ठीक है, सूरजमुखी हो गया आपका, साथ ही साथ मक्का हो गया, मक्का, मक्का हो गया, ठीक है, मक्का आदि, ठीक है, उड़द और लिख लीजिएगा, उड़द, ठीक है, उड़द आदि, ये फसलें उगाई जाती, उड़द लिखा है, उड़द आदि, ठीक है, आदि फसलें उगाई जाती हैं, आदि फसलें उगाई जाती हैं, आदि फसलें उगाई जाती हैं, याद रखिएगा। ये सभी फसलें उगाई जाती हैं किसके अंतर्गत? जायद की फसल के अंतर्गत उगाई जाती हैं। किसके अंतर्गत उगाई जाएंगी? तो यह सभी उगाई जाती हैं जायद की फसल के अंतर्गत, ठीक है। चलिए अब जायद की फसल के बाद अगली फसल कौन सी आ जाएगी? जायद की फसल के बाद अगली फसल जो आ जाएगी उस फसल का नाम क्या होगा? खरीफ की फसल। ग्रीष्म ऋतु के बाद कौन सा समय आएगा? यानी जब ये जून, मई जून में काट ली जाएगी तो जून जुलाई में नई फसल बो जाएगी, यानी वर्षा काल प्रारंभ हो जाएगा। भारत में मानसून कब आता है? भारत में मानसून जून महीने में प्रवेश करता है। सबसे पहले मानसून कहाँ पर आता है? तो सबसे पहले मानसून आता है केरल के मालाबार तट पर। कहाँ आता है? केरल के मालाबार तट पर मानसून आता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर देखिएगा अगली फसल जो है, इस फसल का नाम क्या है? इस फसल का नाम है खरीफ की फसल। इस फसल का नाम क्या है? इस फसल का नाम है खरीफ की फसल। खरीफ की फसल जो होती है यह एक वर्षाकालीन फसल होती है। खरीफ की फसल कैसी होती है? तो याद रखिएगा यह एक वर्षाकालीन फसल है, वर्षाकालीन फसल है। कैसी फसल है? तो यह एक वर्षाकालीन फसल है। कब बोया जाएगा इसे? तो इसे जून जुलाई में बोया जाता है, जून जुलाई में बोया जाता है, जून जुलाई में बोया जाता है। कब बोया जाता है? जून जुलाई में बोया जाता है, ठीक है। और दिवाली के आसपास के समय यानी अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर नवंबर में, अक्टूबर नवंबर में काट लिया जाता है, काट लिया जाता है, ठीक है। इसके अंतर्गत ऐसी फसलें उगाई जाती हैं जिन्हें जल की आवश्यकता अधिक होती है। इसके अंतर्गत, इस फसल के अंतर्गत यानी खरीफ की फसल के अंतर्गत ऐसी फसलों का उत्पादन किया जाता है जिन्हें जल की आवश्यकता क्या होती है, जिन्हें जल की आवश्यकता अधिक होती है। जैसे धान हो गई आपकी, जैसे धान हो गया, जैसे तिल हो गया, ठीक है, धान हो गई, तिल हो गई, ठीक है, मूंगफली हो गई, ठीक है, धान है, तिल है, मूंगफली हो गई, ज्वार, सॉरी हाँ ज्वार हो गई, नहीं, धान है, तिल है, मूंगफली है, ठीक है, मूंगफली हो गई। उसके अलावा कपास इसी के अंतर्गत उगाई जाती है, कपास हो गई, इसी के अंतर्गत जूट हो गई, कपास हो गई, कपास के साथ साथ जूट हो गई, ठीक है, आदि आदि फसलों का इसके अंतर्गत क्या किया जाएगा, आदि फसलों का उत्पादन किया जाता है, आदि फसलों का उत्पादन किया जाता है, आदि फसलों का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। तो ये मुख्य मुख्य फसलें हैं जो किस ऋतु के अंतर्गत उगाई जाएंगी, यानी किस फसल चक्र के अंतर्गत इन्हें उगाया जाएगा, ठीक है, चलेगा। अब इन फसलों के अलावा ये तो किसके आधार पर फसलें होंगी, मौसम के आधार पर, यानी मैंने लिखाया है आपको शुरुआत में कि ऋतु के आधार पर, ऋतु के आधार पर भारतीय कृषि को तीन भागों में विभाजित किया गया, रबी की फसल, खरीफ की फसल, जायद की फसल, है ना। इनके अलावा भी और भी हैं, जैसे इसके बाद एक फसलें आती हैं जिनको बोलते हैं नकदी फसल। कौन सी फसल बोलते हैं? नकदी फसल बोलते हैं, नकदी फसल। चाहे तो आप नकदी फसल कहिएगा, चाहे आप क्या कहिएगा, चाहे आप वाणिज्यिक फसल कहिएगा, नकदी फसल कहिएगा, चाहे आप क्या कहिएगा, चाहे आप वाणिज्यिक फसल कहिएगा, नकदी फसल, वाणिज्यिक फसल कहिएगा, ठीक है, या फिर इन्हीं को व्यापारिक फसल भी कहते हैं, या इन्हीं को क्या कहते हैं, या इन्हीं को कहते हैं व्यापारिक फसल, ठीक है। अर्थात ये फसलें खाद्यान्न उत्पादन के लिए नहीं उगाई जा रही हैं, बल्कि ये फसलें उगाई जाती हैं व्यापार को बढ़ावा देने के लिए, यानी इन फसलों को बेचने से किसानों को अत्यधिक मात्रा में लाभ की प्राप्ति होती है। व्यापार के उद्देश्य से इन फसलों को उगाया जाता है, इसलिए व्यापारिक नाम है। वाणिज्य के लिए उगाया जा रहा है, इसलिए वाणिज्यिक। नकदी का मतलब होता है कि इनको बेचने से तुरंत पैसे की प्राप्ति होती है, ठीक है। या ऐसी फसलें हैं कि जिनको किसान चाह कर भी इनका भंडारण नहीं कर सकता है, बल्कि इनको तुरंत मार्केट में बेचना हो जाए। तो जब हमारे पास जैसे गेहूं आया, गेहूं को हमने रोक लिया, पैसे की जरूरत है, तो किसान कहता है कि मैं यहाँ वहाँ से पैसे किसी से उधार ले लूँगा, अपना काम चला लूँगा। लेकिन यह एक ऐसी फसल जिसको किसान काट के लाएगा और उसे रुपए की जरूरत है तो वो निश्चित रूप से इसे बेचेगा। ऐसा नहीं करेगा कि मैं गन्ने को दो महीने रख लेता हूँ, किसी से पैसा उधार ले लूँगा, फिर गन्ना बेचूंगा और उसका पैसा दे दूंगा। इसमें ऐसा नहीं होता, क्योंकि इसके अंतर्गत जो भी फसलें उगाई जाएंगी उनमें उनकी विशेषता ये होती है कि बहुत जल्दी ही खराब होने की संभावनाएं रहती हैं। जैसे गन्ना है, बहुत जल्दी ही वो सूख जाएगा, तो किसान इनका लंबे समय तक भंडारण नहीं करता है, वो क्या करता है, काटता है और तुरंत मार्केट में इन्हें क्या कर देता है, बेच देता है। जैसे कपास है, जैसे मूंगफली भी हो जाती है, जैसे मूंगफली भी हो जाती है, जैसे तंबाकू हो जाती है, चाय हो जाती है, कॉफ़ी हो जाती है, कहवा हो जाता है। तो ऐसी फसलें जिनको काटने के बाद मार्केट, जिनको काटने के बाद किसान उनका भंडारण नहीं करता है, मतलब अपने घर में नहीं रखता है, बल्कि तुरंत उनको मार्केट में बेचता है, बल्कि तुरंत उन फसलों को मार्केट में बेच देता है। तो ऐसी फसलों को ही क्या कहा जाता है, ऐसी फसलों को ही नाम दिया जाता है नकदी फसल, वाणिज्यिक फसल या फिर व्यापारिक फसल। नकदी फसल, वाणिज्यिक फसल या फिर कौन सी फसल या फिर व्यापारिक फसल, ठीक है। तो यहाँ देखो, ऐसी फसलें, ऐसी फसलें जिनका ऐसी फसलें जिनका भंडारण संभव नहीं है या जिनका कृषक, जिनका कृषक, कृषक भंडारण नहीं करता है, जिनका कृषक भंडारण नहीं करता है, कृषक भंडारण नहीं करता है, बल्कि, बल्कि इन्हें, ठीक है, तुरंत बाजार में बेचना पड़ता है, तुरंत बाजार में, बाजार में बेचना पड़ता है, बल्कि इन्हें तुरंत बाजार में बेचना पड़ता है। तो ऐसी फसलों को ही, ऐसी फसलों को ही नकदी फसलें कहा जाता है। तो ऐसी फसलों को ही नकदी फसल, ऐसी फसलों को ही नकदी फसल कहा जाता है, नकदी फसल कहा जाता है, ठीक है। एक पॉइंट तो ये याद रखिएगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट इसी में मैं लिख दे रहा हूं, ऐसी फसलें, ऐसी फसलें जो व्यापार के उद्देश्य से उगाई जाती हैं, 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 व्यापार के उद्देश्य से उगाई जाती हैं, उन्हें उन्हें व्यापारिक या वाणिज्यिक फसलें कहा जाता है। उन्हें व्यापारिक या वाणिज्यिक, उन्हें व्यापारिक या वाणिज्यिक फसलें कहा जाता है, फसलें कहा जाता है, व्यापारिक या वाणिज्यिक फसलें कहा जाता है। इनको याद रखिएगा, ठीक है। अब इसके अंतर्गत कौन-कौन सी फसलें आती हैं तो देखिएगा, इनके अंतर्गत जैसे तंबाकू है, इनके अंतर्गत कौन सी फसल है, जैसे तंबाकू है, जैसे कपास है, जैसे जूट है, जैसे गन्ना है, है ना, जैसे गन्ना है, जैसे चाय है, जैसे कॉफी है, चाय हो गया तो कॉफी होगी, तंबाकू हो गई, कॉफी, तंबाकू हो गया आदि, तंबाकू आदि। तो ऐसी फसलें हैं जिनको काटने के बाद तुरंत इनको बाजार में बेचना होता है और यह व्यापार के उद्देश्य से उगाई जाती हैं, ठीक है। किसान इनको व्यापार के उद्देश्य से उगाता है कि काटेंगे और तुरंत मार्केट में बेचकर एक अच्छा सा मुनाफा कमा लेंगे, है ना, एक अच्छा सा मुनाफा कमा लेंगे। तो ऐसी फसलों को नाम दे दिया गया नकदी फसल या फिर वाणिज्यिक फसल। क्या नाम दे दिया गया? नकदी फसल या फिर वाणिज्यिक फसल, ठीक है। तो इनको आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए इसके बाद, इसके बाद देखिएगा, यहाँ पर भारत में कई सारी फसलें हैं जो उगाई जाती हैं और जिनके उत्पादन, कौन से राज्य इन फसलों का उत्पादन सर्वाधिक करते हैं, ये थोड़ा करंट का मामला फंस जाता है यहाँ पर, है ना। हर एक फसल चक्र के बाद हर एक हम कह सकते हैं कि जो हमारा वर्ष होता है, है ना, जैसे ही वर्ष समाप्त होता है, फसल वर्ष हमारा समाप्त होता है, भारत सरकार अपने आंकड़े जारी करती है और यह हमें बताती है कि कौन से राज्य में कौन सी फसल का उत्पादन ज़्यादा हो रहा है, कौन से राज्य में कौन सी फसल का उत्पादन ज़्यादा हो रहा है। तो अभी ये मैं छोड़ दे रहा हूँ, ठीक, क्योंकि देखिएगा अभी अभी हम लोग फरवरी माह में चल रहे हैं, है ना, मार्च होते होते इससे संबंधित जो नवीन आंकड़ा आएगा वही आपको याद रखना है, वो मैं आपको करा दूंगा अलग से, ठीक है। तो अभी मैं ये नहीं लिखा रहा हूँ कि कौन सा राज्य किसका उत्पादन ज़्यादा करता है। जैसे कुछ तो पारंपरिक हैं कि धान का उत्पादन बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल में ज़्यादा होता है, जूट का उत्पादन बिहार, पश्चिम बंगाल में ज़्यादा होता है, कपास महाराष्ट्र, गुजरात के क्षेत्र में होती है, तंबाकू आंध्र प्रदेश के क्षेत्र में ज़्यादा होती है, खट्टे फलों का उत्पादन जो है वो कहाँ किया जा रहा है, वो महाराष्ट्र में ज़्यादा किया जा रहा है ना। तो कुछ तो पारंपरिक हैं जो अगर आएंगे तो आप कर ले जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो नवीन आंकड़ा होता है उस नवीन आंकड़े को भी एक बार मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। चलेगा, ये तो हमारी फसलों की कुछ प्रकार हो गए कि कौन कौन सी हमारी फसलें होती हैं, कौन कौन सी हमारी क्या होती हैं, वाणिज्यिक फसल किसे कहते हैं, खरीफ की फसल, रबी की फसल, जायद की फसल, अभी तक हमारी इस पर बात हुई।
जब हम आज़ाद हो गए, आज़ादी के बाद हमारी जनसंख्या तेज गति से बढ़ी, और जब हमारी जनसंख्या तेज गति से बढ़ी तो जनसंख्या के तेज गति से बढ़ने के कारण हमें, हमारे पास जनसंख्या तो हमारी तेज गति से बढ़ रही थी, लेकिन खाद्यान्न हमारे पास सीमित थे। हमारे पास खाद्यान्न क्या थे? खाद्यान्न हमारे सीमित थे। तो खाद्यान्नों की मात्रा में वृद्धि करने के लिए, ठीक है, हम जो गेहूं अपने खेतों में बो रहे थे उस गेहूं से हमें दो कुंटल चार कुंटल तक गेहूं मिल रहा था, जो कि हमारी पूरी जनसंख्या के लिए, भारत की जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही थी, जो कि सभी के लिए खाद्यान्न उपलब्ध नहीं करा सकता था इतना उत्पादन। इसके लिए भारत सरकार के द्वारा एक प्रोग्राम चलाया गया जिसका नाम था हरित क्रांति कार्यक्रम। हरित क्रांति कार्यक्रम किसके लिए चलाया गया था? फसलों के उत्पादन में वृद्धि करने के लिए, या इसी को हम कह सकते हैं खाद्य उत्पादन में वृद्धि करने के लिए, है ना। कौन थे? एम सॉरी बर्ग, हाँ, जो हरित क्रांति कार्यक्रम चलाया गया, हरित क्रांति कार्यक्रम कार्यक्रम किसके सानिध्य में चलाया गया या किसके नेतृत्व में चलाया गया? याद रखिएगा, व्यक्ति का नाम क्या था? M S Swaminathan. M S Swaminathan Bharat में हरित क्रांति के जनक है। वैसे दूध उत्पादन में वृद्धि करने के लिए एक प्रोग्राम चलाया गया जिसका नाम था श्वेत क्रांति, और श्वेत क्रांति के जनक कौन थे? वर्गीज कुरियन महोदय थे। तो फसलों के या फिर किसी फसल के उत्पादन से संबंधित कुछ क्रांतियां चलाई गई, वो आपको याद रखनी है। कुछ क्रांतियां चलाई गई हैं, वो क्रांतियां आपको याद रखनी है। जैसे जैसे आपसे अगर पूछा जाए हरित क्रांति का संबंध बताइएगा, तो बखूबी जानते हैं हरित क्रांति। हरित क्रांति किससे संबंधित होती है? तो आप बता दीजिएगा खाद्यान्न उत्पादन। खाद्यान्न का मतलब होता है ऐसी फसलों के उत्पादन से संबंधित था जिनको हम सीधे भोजन के रूप में उपयोग करते हैं, जैसे दाल हो गई, गेहूं हो गया, अनाज हो गया, है ना, इस प्रकार की। तो खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित थी, खाद्यान्न उत्पादन में से संबंधित थी कौन सी क्रांति? हरित क्रांति। और हरित क्रांति के अगर हम जनक की बात करें कि हरित क्रांति के जनक कौन थे, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। हरित क्रांति के अगर जनक पूछे जाए तो एम एस स्वामीनाथन याद रखिएगा, एम एस स्वामीनाथन, स्वामीनाथन कौन थे? एम एस स्वामीनाथन थे हरित क्रांति के जनक, ठीक है। हरित के बाद श्वेत क्रांति है, श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति के जनक याद रखिएगा। श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? तो श्वेत क्रांति आपकी दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? तो श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित होती है। और श्वेत क्रांति के जनक कौन थे? तो याद रखिएगा, श्वेत क्रांति के जनक थे वर्गीज कुरियन महोदय। श्वेत क्रांति के जनक कौन थे? तो श्वेत क्रांति के जनक थे वर्गीज कुरियन, इनका नाम याद रखिएगा। श्वेत क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन महोदय थे, ठीक है। श्वेत क्रांति के बाद लाल क्रांति याद रखिएगा, लाल क्रांति। लाल क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से संबंधित है? तो मांस उत्पादन और टमाटर उत्पादन, मांस और टमाटर उत्पादन से संबंधित है। मांस और मांस के साथ साथ टमाटर उत्पादन से संबंधित है लाल क्रांति, ठीक है। उसके बाद गोल क्रांति अगर आपसे पूछी जाए, अगर आपसे गोल क्रांति पूछी जाए कि गोल क्रांति का संबंध किससे है, तो गोल क्रांति का संबंधित संबंध आलू उत्पादन से है। आलू के उत्पादन को बढ़ावा देने से संबंधित है गोल क्रांति। उसके बाद रजत क्रांति अगर पूछी जाए, रजत क्रांति का संबंध किससे है? रजत क्रांति, तो रजत क्रांति का संबंध किससे है? अंडा उत्पादन से है। किससे है? रजत क्रांति का संबंध किससे है? रजत क्रांति का संबंध है अंडा उत्पादन से, ठीक है। रजत के बाद और बताइएगा, रजत हो गई, ठीक है। उसके बाद पीली क्रांति, अगर आपसे पीली क्रांति पूछे कि पीली क्रांति का संबंध किससे है, तो याद रखना पीली क्रांति, पीली क्रांति का संबंध तो याद रखना तिलहन उत्पादन से है। पीली क्रांति का संबंध किससे है? तिलहन उत्पादन से है। नीली क्रांति अगर आपसे पूछी जाए, नीली क्रांति का संबंध किससे है, तो नीली क्रांति का संबंध मछली उत्पादन से है, मत्स्य उत्पादन से है, मछली या मत्स्य उत्पादन से है, मछली उत्पादन से या मत्स्य उत्पादन से संबंधित है नीली क्रांति। उसके बाद आपसे गुलाबी क्रांति पूछी जाती है, गुलाबी क्रांति, तो गुलाबी क्रांति का संबंध किससे होता है? गुलाबी क्रांति का संबंध झींगा पालन से होता है, झींगा पालन। तो गुलाबी क्रांति का संबंध किससे संबंधित है? झींगा पाला से, झींगा पालन से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद भूरी क्रांति अगर आपसे पूछी जाए, भूरी क्रांति, तो भूरी क्रांति का संबंध किससे होता है? तो उर्वरक उत्पादन से होता है। भूरी क्रांति का संबंध किससे है? तो याद रखना उर्वरक उत्पादन से है, ठीक है। भूरी क्रांति का संबंध उर्वरक उत्पादन से, ठीक है। इतने बना लीजिएगा, इतने बना लीजिएगा, आगे बढ़ जाऊंगा मैं, ठीक है। भूरी क्रांति के बाद काली क्रांति याद रखिएगा। काली क्रांति अगर आपसे पूछी जाए कि काली क्रांति का संबंध किससे है, तो काली क्रांति का संबंध पेट्रोलियम उत्पादन से। काली क्रांति का संबंध किससे है? पेट्रोलियम उत्पादन से, पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है काली क्रांति। अगर आपसे बादामी क्रांति पूछी जाए, बादामी क्रांति, तो बादामी क्रांति का संबंध किससे है? मसाला उत्पादन से, मसाला उत्पादन से संबंधित है, मसाला उत्पादन, मसाला उत्पादन से संबंधित होती है बादामी क्रांति। अगर आपसे इंद्रधनुषी क्रांति पूछी जाए, इसी को आप सुनहरी क्रांति भी कहते हैं, इंद्रधनुषी क्रांति, इसका संबंध बागानी उत्पादन से है, बागानों से संबंधित है, बागान उत्पादन से या बागानों से संबंधित होती है। बागान लगा रहा है, बगीचे लगा रहा है, बागान लगा रहा है, फल और फूलों के उत्पादन से संबंधित है, तो बागानों के उत्पादन से संबंधित है, ठीक है, बागान से संबंधित है, तो मैंने बागानों के उत्पादन से लिख दिया। उसके बाद अमृत क्रांति पूछा जाता है, अमृत क्रांति का संबंध किससे है? तो याद रखना अमृत क्रांति का संबंध किससे है? तो अमृत क्रांति का संबंध किससे होता है? अमृत क्रांति नदियों के जोड़ने से संबंधित होती है, नदियों या नदी जोड़ो परियोजना से संबंधित होती है, नदी जोड़ो परियोजना, ठीक है। तो नदियों को जोड़ने से संबंधित है कौन सी आपकी? अमृत क्रांति। कौन सी क्रांति? अमृत क्रांति। वैसे भी आप लोग नाम सुन रहे हैं, हम आजादी का अमृत महोत्सव भी मना रहे हैं, तो इसको याद रखना है आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, चलिए अब इसके बाद देखिएगा कृषि की कुछ पद्धति हैं। जैसे एक कृषि की पद्धति होती है निर्वाह कृषि पद्धति। निर्वाह कृषि पद्धति एक कृषि की एक पद्धति है निर्वाह कृषि पद्धति। निर्वाह कृषि पद्धति का मतलब है कि निर्वाह कृषि पद्धति का संबंध होता है कि फसलों का उत्पादन केवल अपनी दैनिक या फसलों का उत्पादन केवल अपने जीवन यापन के लिए किया जाए, है ना। मान लीजिएगा किसी किसान का घर है, उस किसान का घर जो है या कोई कृषक परिवार है, वह कृषक परिवार बहुत ज़्यादा फसलों का उत्पादन नहीं करता है, वह केवल इतनी फसलें उगाते हैं कि उनके वर्ष भर की जो उनकी अनाज की आवश्यकता है वो उनसे पूरी हो जाए। तो ऐसी कृषि पद्धति को क्या कहेंगे? निर्वाह कृषि पद्धति, जिसमें किसी परिवार के पूरे एक वर्ष का जीवन यापन हो सके इतना वो क्या करते हैं, अनाज उत्पादन का कार्य करते हैं। तो ऐसा ऐसा कौन से लोग करते हैं? या तो जिन्हें बहुत ज़्यादा कृषि में रुचि ना हो, या जो कृषि के साथ साथ अन्य कोई उद्योग या अन्य कोई सर्विस या अन्य कोई रोजगार में शामिल रहते हैं, या फिर जिनके पास खेत का आकार क्या होता है, खेत का आकार बहुत छोटा होता है, ठीक है। तो निर्वाह कृषि पद्धति का मतलब हो गया ऐसी ऐसी कृषि ऐसी कृषि जिसमें फसलों का उत्पादन, जिसमें फसलों का उत्पादन, जिसमें फसलों का उत्पादन केवल जीवन यापन, जीवन यापन के लिए आवश्यक, जीवन यापन के लिए आवश्यक, जीवन यापन के लिए आवश्यक। ऐसी कृषि जिसमें फ़सलों का उत्पादन केवल जीवन यापन के लिए आवश्यक अनाज के लिए, अनाज के लिए किया जाता है, अनाज के लिए किया जाता है। ठीक है, तो ये हो गई निर्वाह कृषि पद्धति, जीवन का निर्वाह हो सके इतना खेती कर ली जाए। ठीक है, एक होगी गहन, गहन कृषि पद्धति, गहन कृषि पद्धति। गहन कृषि पद्धति जो होती है इसमें एक ही भूमि पर बार-बार कृषि को किया जाता है और यह धन के अर्जन के लिए की जाती है, पैसा कमाने के लिए की जाती है, धन को अर्जन करने के लिए की जाती है। बहुत सारे लोगों की आवश्यकता होती है और पूरे वर्ष भर फसलों को इसमें क्या होता है, उगाया जाता है। रबी की फसल भी उगाई जाएगी, खरीफ की फसल भी उगाई जाएगी और जायद की फसल भी उगाई जाएगी। तो किसी भूमि पर बार-बार जब कृषि की जाती है तो उसे क्या नाम दे दिया गया, गहन कृषि पद्धति। क्या नाम दे दिया गया, गहन कृषि पद्धति। ठीक है, तो ऐसी कृषि जिसमें, ऐसी कृषि जिसमें, ऐसी कृषि पद्धति जिसमें, ऐसी कृषि पद्धति जिसमें, जिसमें वर्ष भर, वर्ष भर फसलों का उत्पादन किया जाता है, फसलों का उत्पादन किया जाता है, उत्पादन किया जाता है। ठीक है, उत्पादन किया जाता है। ठीक है, इस पद्धति का उद्देश्य, इस पद्धति का उद्देश्य, पद्धति का उद्देश्य कृषकों को, यानी जो किसान हैं, कृषकों को अधिक लाभ प्राप्त, अधिक लाभ प्राप्त कराना होता है, लाभ अधिक प्राप्त हो, अधिक लाभ प्राप्त कराना होता है। इसको याद रखिएगा, लाभ की प्राप्ति अधिक होती है, लाभ अधिक से अधिक मात्रा प्राप्त हो सके इसके लिए इस पद्धति को अपनाते हैं। ठीक है, चलो ठीक है, एक और होती है इसी के अंतर्गत, और इसी के अंतर्गत एक कृषि पद्धति और है, स्थानांतरणशील कृषि। स्थानांतरणशील कृषि, इसी को काटो और जलाओ कृषि पद्धति भी कहते हैं। काटो और जलाओ, है ना। स्थान बदल बदल कर कृषि करने की पद्धति को, स्थान बदल बदल कर कृषि करने की पद्धति को स्थानांतरणशील कृषि कहते हैं। यह कृषि सामान्यतः उन क्षेत्रों में होती है जहां पर वन बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। कृषक क्या करते हैं, किसी जमीन, जिस जमीन पर वृक्ष पाए जा रहे हैं वृक्षों को काट देते हैं, फिर जला देते हैं, तो काटो और जलाओ पद्धति भी कहते हैं। भूमि को साफ करके उस पर क्या करते हैं, कृषि करते हैं। और जब उस भूमि से फसलों का उत्पादन अच्छा नहीं होता है कुछ समय के बाद, तो उस भूमि को छोड़कर किसी दूसरे जंगल को काटते हैं, जलाते हैं और वहां पर कृषि करने लगते हैं। तो स्थान बदल बदल कर वृक्षों को काटकर जो कृषि की पद्धति अपनाई जाती है उसे स्थानांतरणशील कृषि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्थानांतरणशील कृषि। भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में, बल्कि भारत के लगभग हर एक ही राज्यों में होती है, लेकिन पूर्वोत्तर भारत में इसे झूम कृषि के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? झूम कृषि के नाम से। तो मैं ऐसा लिख देता हूं, ऐसा लिख देता हूं, स्थान, स्थान परिवर्तित करके, स्थान परिवर्तित करके कृषि करने की पद्धति को, कृषि करने की, कृषि करने की पद्धति को स्थानांतरणशील कृषि कहा जाता है। स्थानांतरणशील, स्थानांतरणशील कृषि कहा जाता है। स्थानांतरणशील कृषि कहा जाता है। ठीक है, इसे काटो और जलाओ, इसे काटो और जलाओ, काटो और जलाओ पद्धति भी कहा जाता है। काटो और जलाओ पद्धति भी कहा जाता है। काटो और जलाओ पद्धति भी कहा जाता है। ठीक है, भारत के अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो मैं कुछ स्थानों के नाम लिख देता हूं, जैसे झूम, जैसे झूम, झूम कहाँ कहा जाता है? पूर्वोत्तर भारत में इसे झूम कहते हैं। पूर्वोत्तर भारत में क्या कहा जाता है? झूम कहा जाता है। दहियार, दहियार ये मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड प्रांत में कहा जाता है। मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड के क्षेत्र में दहियार। अगर दहियार शब्द लिखा नहीं मिलेगा तो वेवर शब्द लिखा मिलेगा। क्या शब्द लिखा मिलेगा? वेवर शब्द मिलेगा। उसके बाद एक अगला शब्द जो है जो आपको याद रखना है, दीपा।
दीपा कहाँ कहा जाता है? तो दीपा कहा जाता है छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में। दीपा कहाँ कहा जाता है? तो दीपा कहा जाता है छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में, ठीक है। उसके बाद याद रखना है आपको कुमारी। कुमारी कहाँ कहा जाता है? कुमारी कहा जाता है पश्चिमी घाट पर। कुमारी कहाँ कहा जाता है? तो कुमारी कहा जाता है पश्चिमी घाट पर। इसे क्या कहते हैं? पश्चिमी घाट पर इसे कुमारी कहा जाता है, ठीक है। और एक नाम और याद रख लेना इसमें, पोडू। पोडू, पोडू या पोंडू, पोडू भी कहते हैं या पोंडू भी कहते हैं। पोडू या पोंडू ये आंध्र प्रदेश में नाम दिया गया। ये कहाँ पर नाम दिया गया? आंध्र प्रदेश। तो एक साइड मैंने राज्य लिखे हैं और दूसरी साइड में लिखे हैं कि कहाँ पर स्थानांतरणशील कृषि को, जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, उसको किस स्थान पर किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसके साथ ही साथ विश्व में भी यह कृषि की जाती है और विश्व के अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे एक बड़ा प्रसिद्ध नाम है रे, एक बड़ा प्रसिद्ध नाम है रे। और रे अगर आपसे पूछा जाए रे कहाँ कहा जाता है, तो याद रखना वियतनाम में कहा जाता है। रे कहाँ कहा जाता है? तो रे नाम दिया जाता है वियतनाम, ठीक है। रे कहाँ नाम दिया जाता है? तो एक देश है, देश का नाम क्या है? देश का नाम है वियतनाम। तो वियतनाम में क्या नाम दे दिया गया? रे। उसके बाद दूसरा नाम है रोका, इंपॉर्टेंट नाम है रोका। रोका कहाँ कहा जाता है? तो स्थानांतरणशील कृषि को रोका नाम से कहाँ जाना जाता है? तो ब्राजील में जाना जाता है। उसके बाद ताबी, ताबी या तबा, ताबी या तबा ये कहाँ कहा जाता है? तो ये नाम दिया जाता है मेडागास्कर। कहाँ पर नाम दिया जाता है? मेडागास्कर, ठीक है। उसके बाद चेना नाम कहाँ दिया जाता है? चेना, तो चेना नाम अगर पूछा जाए तो चेना नाम दिया जाता है श्रीलंका में। चेना कहाँ कहा जाता है? तो स्थानांतरणशील कृषि का चेना नाम कहाँ पर है? तो ये नाम याद रखिएगा आप कहाँ पर, तो याद रखिएगा श्रीलंका। उसके बाद एक नाम और याद रखिएगा कोमिल, और कोमिल मैक्सिको में कहा जाता है। कोमिल कहाँ कहा जाता है? कोमिल मैक्सिको में कहा जाता है। कहाँ पर कहते हैं? मैक्सिको में कहते हैं। और एक नाम है मिल्पा, एक नाम क्या है? मिल्पा। एक नाम याद रखिएगा मिल्पा। एक देश है ग्वाटेमाला, ये नाम कहाँ दिया जाता है? ये नाम दिया जाता है ग्वाटेमाला में, ठीक है। तो ये झूम कृषि है, ये भारत के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से जानी जाती है और ये विश्व के अलग-अलग देशों में अलग-अलग नामों से इसे संबोधित किया जाता है, ठीक है। तो इसको लिख लीजिएगा, लिख जाए तो फिर ठीक है। यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण टॉपिक जो आपका था भारत की कृषि, वो मैंने आपको कंप्लीट करा दिया, ठीक है। चलेगा, तो यह भी एक रिकॉर्डेड क्लास थी। अब इसके बाद आपसे लाइव रूबरू होंगे तो फिर आपको आगे पढ़ाई लिखा जाएगा, ठीक है। आज के लिए इतने ही रखते हैं, thank you.